कलर्स टीवी की पॉपुलर सी ससुराल सिमर का सीजन टू में हमने अब तक देखा कि सिमर रीमा के पास पहुंच जाती है। वहीं रीमा को चलने कहती है और रीमा कहती है कि बहुत देर हो गई है, अब कुछ भी नहीं हो सकता है। और सिमर रीमा को लेने जाती है, छूने जाती है, तभी वो गिर जाती है और बेहोश हो जाती है। आगे मायाक्षी और Vivaan की सगाई हो जाती है। ये देखकर Aarav शॉक्ड होता है। वहीं रुद्रा को पता चल जाता है कि उसकी हवेली पर कोई है और रीमा के पास कोई है और इसीलिए वो ओसवाल मेंशन से निकल जाता है। वहीं सिमर को होश आता है जहां रीमा सारी बातें बताती है कि कैसे उसने Vivaan से झूठ बोला और कैसे रुद्रा ने उसे फंसाया। ये सुनकर सिमर हैरान होती है। आगे रीमा बताती है कि रुद्र इस दुनिया का नहीं है, उसे इंसानों से नफरत है और आज वो मुझे मार देगा और कोई भी रोक नहीं पाएगा, कोई भी मेरी मदद नहीं कर पाएगा, सिमर तुम भी नहीं, इसीलिए यहाँ से चली जाओ। और तभी सिमर कहती है कि मैं आपको बचा कर रहूँगी। आगे रुद्रा हवेली तो पहुंच जाता है, लेकिन एक दरवाज़ा होता है, वहां से आवाज़ आती है कि मुझे बाहर निकालो, मुझे कब तक बंद करके रखोगे। और रुद्र कहता है बस आज रात की बात है, फिर आप बाहर होंगी, आज़ाद होंगी। आगे Aarav सिमर को हर जगह ढूंढता है, लेकिन सिमर कहीं नहीं मिलती है। वहीं हम दूसरी तरफ देखते हैं कि यहाँ पर सिमर यहाँ पर रीमा को बचाने जाती है और एक बार फिर से गिर जाती है और झटका लगता है, जिससे उसे चोट भी लग जाती है। वहीं रुद्रा भी आ जाता है और रुद्र कहता है कि जब कोई खुद मरना चाहता है तो मैं उसकी विश पूरी करूँगा। ये सुनकर रीमा हैरान होती है और सिमर भी। अब देखना ये होगा वाकई में सिमर को भी रुद्रा मार देगा या बचाएगा Aarav. जानने के लिए देखना ना भूले ससुराल सिमर का सीजन टू। टेलीविज़न की लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।